हेलो एवरीबॉडी, इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं natural resources के बारे में। देखिए, natural resources क्या होते हैं? सीधी सी बात है, नेचर के अंदर जो नेचर हमें जो रिसोर्सेज देता है, जिनकी हेल्प से हम अपनी लाइफ को चला पाते हैं, उनको हम natural resources बोलते हैं। तो कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें नेचर से मिलती है, जिसकी वजह से हमारा पूरा लाइफ का प्रोसेस चलता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं देखूँ यहाँ पे वाटर हो गया, फूड हो गया, ये मैक्सिमम चीज़ें, एयर हो गई, ये सब चीज़ें हमें नेचर से ही मिलती हैं। तो जो हमारी अर्थ होती है वो ऑलरेडी इस तरीके से बनी हुई है कि जो कि हमें जीने के लिए जो जो चीज़ें चाहिए होती हैं वो सब कुछ हमें प्रोवाइड कर सके। जैसे रहने के लिए जगह, घर बनाने के लिए जगह, पीने के लिए पानी, सांस लेने के लिए हवा, ये सब कुछ हमें नेचर से ही मिलता है जो कि हमारी अर्थ हमें देती है। क्लियर होगी बात? तो नेच-, नेचर से मिलने वाले रिसोर्सेज जिनकी हेल्प लेके हम लाइफ को प्रोसीड करते हैं उनको हम natural resources बोलते हैं। तो एक एक करके हर नेचुरल रिसोर्स के बारे में हम डिटेल में देखने वाले हैं। सबसे पहले जो पहला जो नेचुरल रिसोर्स होता है एयर, हवा, उसके बारे में देखेंगे। तो हवा, अगर मैं हवा की बात करता हूँ तो हमारे चारों तरफ हवा प्रेजेंट होती है, उसकी मैं बात कर रहा हूँ। अगर हवा के कॉन्स्टिट्यूएंट्स की बात करूँ कि हवा के अंदर कितने परसेंट कौन सी चीज़ पाई जाती है, तो यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा परसेंटेज में जो एयर के अंदर जो गैस प्रेजेंट होती है वो होती है आपकी नाइट्रोजन, जो कि 78% प्रेजेंट होती है। और जो ऑक्सीजन होती है वो आपकी 20.9, ऑलमोस्ट 21% प्रेजेंट होती है। और 0.9 ऑर्गन गैस प्रेजेंट होती है और 0.17 आपकी अदर गैसेस प्रेजेंट होती हैं। और कार्बन डाइऑक्साइड 0.03 के बराबर प्रेजेंट होती है। तो एयर के ये मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं। अगर कोई भी पूछे कि एयर के अंदर सबसे ज़्यादा कौन सी गैस मिलती है तो नाइट्रोजन। अब आपके दिमाग में एक लाजमी है एक क्वेश्चन आना कि नाइट्रोजन जो गैस सबसे ज़्यादा होती है तो हम नाइट्रोजन को इनहेल क्यों नहीं करते, नाक से हम नाइट्रोजन को क्यों नहीं लेते हैं, हम ऑक्सीजन को ही क्यों लेते हैं? क्या हमारी नाक छान देती है उसको या फिर कोई दूसरा फिनोमेना है? अभी हम उस चीज़ को समझने वाले हैं नेक्स्ट से नेक्स्ट स्लाइड के अंदर। तो यहाँ पे आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि जो नाइट्रोजन का और ऑक्सीजन का जो कॉन्स्टिट्यूएंट के अंदर परसेंटेज का लेवल है वो कुछ इस तरीके से होता है। तो आगे मूव करते हैं हम यहाँ पे कि देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे एटमॉस्फेयर की। हमने एयर की बात करी और एयर किस में प्रेजेंट होती है, एटमॉस्फेयर की। तो हम देखेंगे कि एटमॉस्फेयर का कितना रोल होता है, क्या इंपॉर्टेंस होती है एटमॉस्फेयर की हमारी लाइफ को अच्छे से स्मूथली चलाने के लिए। तो आपने देखा होगा कि जो अर्थ होती है, अर्थ के अलावा मैक्सिमम जितने भी प्लैनेट्स होते हैं उनके ऊपर एटमॉस्फेयर ना के बराबर या बिल्कुल भी नहीं है। तो जो अर्थ के ऊपर जो आपकी एटमॉस्फेयर होती है उसकी क्या इंपॉर्टेंस होती है, तो आप बोल सकते हो कि अर्थ के ऊपर एटमॉस्फेयर एक कंबल की तरह, एक ब्लैंकेट की तरह काम करती है। फॉर एग्जाम्पल, ये आपकी अर्थ है, अर्थ के ऊपर क्या है, ये एटमॉस्फेयर की लेयर है। अब जब आपकी सनलाइट जो होगी वो अगर आपके अर्थ के ऊपर आएगी तो आपको पता है कि एटमॉस्फेयर की लेयर्स से क्रॉस होती हुई सनलाइट आपके अर्थ तक पहुंचेगी, जिसकी वजह से जो सन की रेज हैं वो अर्थ को अचानक से गर्म नहीं कर पाएंगी। और जब अर्थ गर्म हो जाएगी तो धीरे-धीरे जो हीट है वो धीरे-धीरे करके बाहर की तरफ निकलेगी, तो अचानक से ठंडा नहीं कर पाएगी। तो इसको बोल सकते हो कि एक ब्लैंकेट की तरह काम करता है एटमॉस्फेयर, जिससे हमारी पूरी की पूरी एनवायरनमेंट का एक टेम्परेचर मेंटेन रहता है। ये आपको बात ध्यान से सुननी है। ऐसे मैं एक एग्जांपल ले लूँ, जैसे कि एक नेचुरल सैटेलाइट है जिसको हम मून बोलते हैं, वहाँ पे कोई भी एक एटमॉस्फेयर नहीं है। तो जब वहाँ ठंड होती है तो वहाँ का टेम्परेचर माइनस वन नाइन्टी डिग्री सेल्सियस हो जाता है। ये इतना टेम्परेचर की ये हड्डियों को जमाने के से भी ज़्यादा ठंडा टेम्परेचर आप इसको मान सकते हो। और अगर वहाँ पे टेम्परेचर बढ़ता है तो इतना बढ़ता है कि वहाँ पे आपकी बॉडी पिघल सकती है। तो वन वन ज़ीरो डिग्री सेल्सियस तक मून का टेम्परेचर इंक्रीज़ हो सकता है। तो एटमॉस्फेयर का रोल इतना होता है कि ये एक ब्लैंकेट की तरह काम करती है। ये अपने एक लेयर पे लेयर बाय लेयर किस तरीके की लेयर रखती है, तो इस तरीके से ये लेयर रखती है। ध्यान से देखो और इनकी लेयर्स की इंपॉर्टेंस समझिए। सो जो सबसे पहली लेयर होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, ट्रोपोस्फेयर, जो कि 14 किलोमीटर तक होती है, जिसके अंदर आपके एरोप्लेन चलते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट लेयर होती है आपकी एटमॉस्फेयर की ट्रोपोस्फेयर, दूसरी होती है आपकी स्ट्रेटोस्फेयर जो कि 50 किलोमीटर तक होती है, और मेसोस्फीयर होती है जो 85 किलोमीटर, उसके बाद में थर्मोस्फीयर, फिर एक्सोस्फीयर। इस तरीके से आपकी जो एटमॉस्फेयर की लेयर्स होती हैं। तो याद रखना है नाम टोपो, स्ट्रेटो, उसके बाद मेजो, मेजो के बाद में आपका होता है next is the thermo, thermo के बाद एक्सो। तो ये आपको याद रखना है। These are the layer of your atmosphere. तो इस तरीके से एटमॉस्फेयर के अंदर क्या होती है, लेयरिंग होती है। तो ये क्या काम करती है, ये जब हीट होती है उसको अंदर आने से स्लो कर देती है, और हीट अगर बाहर जा रही है उसको भी स्लो करती है। ये एक बैड कंडक्टर होती है, जो एयर होती है वो बैड कंडक्टर ऑफ हीट होती है। तो बेसिक काम तो इसका यही होता है। और बहुत सारे काम होते हैं भाई, एटमॉस्फेयर नहीं होगा तो उसके अंदर गैस नहीं होगी, गैसेज नहीं होंगी तो आप ऑक्सीजन कैसे ले पाओगे। तो ये सारे इंपॉर्टेंट काम एटमॉस्फेयर अपने अंदर बसा के रखता है, कंटेन करके रखता है। नेक्स्ट हम पार्ट देखने वाले हैं यहाँ पे the movement of the air. Air के बारे में हमने देखा और एयर एटमॉस्फेयर में रहती है उसके बारे में देखा। अगर मैं एयर को क्या कर दूँ, फ्लो करवा दूँ, तेज़ तेज़ चला दूँ, तो उसको हम बोलते हैं विंड। क्या बोलते हैं, विंड। विंड जो होती है वो भी एक नेचर से मिलने वाला रिसोर्स ही है। आप बोलोगे कैसे, आपने कहीं ना कहीं तो ज़रूर सुना होगा विंड मिल के बारे में, मतलब एक ऐसी मिल जिससे हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं, जो कि एक रिसोर्स की तरह काम आती है। दूसरा, जो हमारे चारों तरफ आप बोल सकते हो कि जो विंड होती हैं, विंड्स जो होती है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ फ्लो करती हैं, और जो विंड्स होती हैं in day time the flow of wind flow from sea to land. मतलब फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक ये ज़मीन है, ये एक ज़मीन का टुकड़ा है और ज़मीन ये बीच है, बीच बीच पता है ना, गोवा वाले बीच पे, तो ये यहाँ पे है आपकी क्या, ये आपका समुद्र है, ये आपका सी लेवल है। अब आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे, ये मैंने जो लिखा हुआ था उसको ध्यान से पढ़ना। In day time the flow of wind, जो विंड का जो फ्लो होता है फ्रॉम सी टू लैंड, मतलब सी से लैंड की तरफ होता है इन डे टाइम। लेकिन रात के टाइम पे, ये नाइट में आप बोल सकते हो, नाइट के टाइम पे ये लैंड से, दिस इज़ लैंड और दिस इज़ वाटर, नाइट के टाइम पे जो लैंड से हवाएँ पानी की तरफ चलने लगती है। तो ध्यान से सुनना है आपको, ऐसा क्यों होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो लैंड होती है वो गर्म हो जाती है, गर्म होने की वजह से। और वहाँ पे देखो फॉर एग्जांपल दिन के टाइम पे अगर यहाँ पे सनलाइट होगी तो सनलाइट सीधा का सीधा सी वाटर पे पड़ेगा, सी वाटर के ऊपर यहाँ पे हाई प्रेशर जनरेट हो जाएगा बिकॉज वेपराइजेशन ऑफ वाटर। फिर जो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ हवाएं चलने लग जाती है। आपको पता है जब कभी भी हवा चलती है तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर। फॉर एग्जांपल आपने एक पूरे कमरे में बंद कमरा कर दिया, बिल्कुल उसमें छेद नहीं है, उसके अंदर बहुत सारी हवा भर दी और छोटा सा छेद करोगे तो हवा बाहर निकलेगी ना, क्योंकि अंदर प्रेशर हाई है, बाहर प्रेशर लो। तो इस वजह से हवाएं हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव करती हैं। तो this is the phenomena of the wind. तो ये आपको याद रखना है। तो विंड के चलने से क्या होता है, विंड के चलने से ऐसे शक्ल भी हो जाती है, लेकिन this is not important for us. Wind के चलने से हम विंड एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं जो कि हमारे इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ये भी एक नेचुरल फिनोमिना है, नेचर, नेचर से मिला हुआ एक रिसोर्स होता है। अब हमारी जो एयर होती है उसको हम जम के पॉल्यूट करते हैं, जम के पॉल्यूट करते हैं। कैसे, ऐसा क्या करते हैं कि पॉल्यूशन होता है? हम गाड़ियाँ चलाते हैं, हमने इतनी इंडस्ट्रीज़ लगा दी हैं, इतनी गाड़ियाँ चलाते हैं, इनके अंदर से जितना भी कंटामिनेट होके जो एयर होता है वो पूरा का पूरा कंटामिनेट होके या फिर उसको पॉल्यूशन इंक्रीज़ होता है। तो इसको ही बोलते हैं फिजिकल और केमिकल एंड बायोलॉजिकल चेंज होना, एयर का फिजिकल कंटामिनेशन होना, बायोलॉजिकल कंटामिनेशन और केमिकल कंटामिनेशन होना, इसको ही हम एयर का पॉल्यूशन होना बोलते हैं। इतना पॉल्यूशन, इतना पॉल्यूशन बढ़ जाएगा तो हम सांस कहाँ से लेंगे। तो प्लीज़ ये मेरी as a teacher, as a YouTuber एक रिक्वेस्ट है, आप जितना कम हो सके उतना पॉल्यूशन बढ़ाएँ, क्योंकि पॉल्यूशन बढ़ाने से हमारे हमारे पूरे के पूरे एनवायरनमेंट में फ़र्क होता है। हमारी जो गैसेज हम इनहेल करते हैं वो पॉल्यूटेड होती हैं, हमारा पूरा का पूरा एक इको साइकिल के अंदर एक पॉल्यूशन या केमिकल चीज़ें आ जाती हैं। तो please reduce the pollution, this is my humble request to all of you as a teacher, as a YouTuber, कुछ भी समझ लो यार, ठीक है। तो पॉल्यूशन को जितना कम कर सकते हो कोशिश करो, या कोशिश करना फ्यूचर में अपने घर वालों को भी सजेस्ट किया करो कि पॉल्यूशन कम से कम करें और ख़ुद भी पॉल्यूशन कम करें।
हमको खुद एक इंडियन सिटीजन होने के नाते हम किसी के ऊपर हर चीज़ को नहीं टाल सकते, हमें खुद रिस्पॉन्सिबल होना पड़ेगा। We have to be responsible for that. तो प्लीज़ ये मेरी रिक्वेस्ट है सबसे कि पॉल्यूशन बहुत ही कम, जितना कम हो सके, जहाँ भी आपको पॉल्यूशन होता हुआ दिखे वहाँ पे उसको रिड्यूस करें। अब आपके दिमाग में आएगा कैसे हम रिड्यूस कर सकते हैं। उसका पहला तरीका तो हो सकता है कि आप व्हीकल्स कम से कम खरीदें। अगर मेट्रो सिटीज़ में रहते हैं तो ऑलरेडी इतना ट्रांसपोर्ट का सिस्टम होता है, तो आप जितना कम व्हीकल होगा उतना ज़्यादा आप वहाँ पर पॉल्यूशन बचा सकते हो। तो इस तरीके से हम एयर पॉल्यूशन से बच सकते हैं। तो इनको पढ़ने से ही सिर्फ कुछ नहीं होगा यार, इन सिर्फ को कि मैं आज आपको पढ़ा दूंगा एयर पॉल्यूशन क्या होता है, आप जाके लिख के आ जाओगे, मार्क्स आ जाएंगे, आईआईटी निकल जाएगा या फिर एग्ज़ाम में निकल जाएगा, किसी जॉब में चले जाओगे, लेकिन तुम खुद एयर पॉल्यूशन कर रहे हो। पढ़ने से कुछ नहीं होगा। वी, हम एक, एक मॉडर्न इंडिया के मॉडर्न बच्चे हैं, हमें खुद को बदलना होगा। So please it's my humble request, जो चीज़ पढ़ते हो उसको लाइफ में इम्प्लीमेंट करना सीखो, उसको प्रैक्टिकल करना सीखो, उसके लिए खड़े होना सीखो। चलो लेट्स मूव फर्दर। अब हम पढ़ने वाले हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट के बारे में। नेचर ही नहीं बचेगा तो इंसानियत, ये पढ़ना ये लिखना कोई मतलब नहीं होता इसका, ठीक है। तो पहले एक नेचर को बचाना सीखो, क्योंकि हमें इसके अंदर रहना है। अगर आप बोल रहे हो कि घर के अंदर बम गिरा हुआ है और आप पढ़ने बैठ सकते हो, क्या पढ़ने बैठ सकता है कोई इंसान? नहीं। तो पहले आपको चारों तरफ की चीज़ों को अच्छे से अच्छे से उसको टैकल करना चाहिए। आगे देखते हैं हम यहाँ पे ग्रीन हाउस इफेक्ट। देखो आपने बार बार सुना होगा कि green house effect, green house effect क्या होता है भाई। ग्रीन हाउस इफेक्ट देखो, हम इतना ज़्यादा पॉल्यूशन करते हैं, हम इतना ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस करते हैं हमारी व्हीकल से, हमारे चिमनी से, हमारे इंडस्ट्रीज से। इंसान इतना मतलबी हो चुका है, उसको मतलब नहीं है क्या हो रहा है क्या नहीं, बस पैसा कमाना है क्योंकि उससे सब कुछ सॉल्व होता है, ऐसा उसको लगता है, लेकिन नहीं होता है। अगर आप अभी कोरोना हो रहा था, उसके अंदर ऑक्सीजन नहीं मिल रहा था, आप कितने भी पैसे दे दो नहीं था ऑक्सीजन। तो अगर आपने नेचर को ही ठीक रखा होता तो क्या आपको ज़रूरत पड़ती? तो आपको फिजिकली नेचुरली फिट रहना ज़रूरी है। पैसा नहीं मायने रखता है, यस रखता है पैसा, लेकिन सेकेंडरी या थर्ड होना चाहिए पैसा। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है, हम इतना C O two carbon dioxide gas इतनी प्रोड्यूस करते हैं कि वो इस तरीके से एक ट्रैप होके एक लेयर बना देती है, इस तरीके से एक लेयर बना देगी, कार्बन डाइऑक्साइड की एक लेयर बन जाएगी। और ये लेयर क्या करेगी, जब सन से आने वाली जो सन रेज होती हैं वो अंदर आके हीट को इंक्रीज़ करेंगी और वो हीट इस लेयर के अंदर फंस जाएगी, बाहर नहीं निकल पाएगी। और यहाँ पे ग्लोब जो है आपका, ग्लोब मतलब धरती जो है वो वार्म होने लग जाएगी, गर्म होने लग जाएगी और इस वजह से ग्लोबल वार्मिंग होगी। तो green house effect is nothing but when sunlight came into the came in a layer and increase the temperature of your globe. Globe बोल दो या अर्थ बोल दो, क्लियर हो गई बात। अगर मैं इसको थोड़ा एनिमेशन से समझाना चाहूँ तो सनलाइट जब अंदर आती है तो यहाँ पे एक एटमॉस्फेयर में सी ओ टू की, याद रखना कौन सी गैस की, सी ओ टू की लेयर होती है। तो सी ओ टू की लेयर होती है, इसकी वजह से सनलाइट का आने वाली जो हीट होती है वो बाहर जाना चाहती है लेकिन नहीं जा पाती। तो this is called the ग्लोबल वार्मिंग होना इसकी वजह से ही होता है। अब आपको ने बोल सोचा होगा तो इसको ग्लोबल वार्मिंग क्यों नहीं बोला, इसको ग्रीन हाउस इफेक्ट क्यों बोला? तो ध्यान से देखो, जितनी भी ठंडी जगहें होती हैं जैसे जम्मू एंड कश्मीर, वहाँ पे एक ऐसा ही एक घर बनाया जाता है जो क्या करता है, उससे सन की लाइट आती है, सन रेज आती हैं और वो कांच का घर होता है, उसके अंदर खेती की जाती है। उस कांच के घर के अंदर खेती करी जाती है तो जो हीट होती है पेड़ को फलने और फूलने के लिए हीट तो चाहिए ही, तो जो सन की रेज होती है वो अंदर आती है और अंदर आने के बाद में क्या होता है, वो हीट ट्रैप हो जाती है। इसी तरीके से सेम फिनोमेना यहाँ पे होता है और सेम फिनोमेना यहाँ पे होने की वजह से हम इसको रिलेट करके ग्रीन हाउस इफेक्ट बोलते हैं। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट एक्चुअल में ये होता है, इसको रिलेट करके जो कि अर्थ के साथ होता है, रिलेट करके नाम देते हैं। तो बात आ गई समझ में, what is the green house effect. अब हम देखेंगे एक लेयर होती है, this is the protecting layer. ये लेयर हमको क्या करती है, बचाती है। किससे बचाती है? हमारे एटमॉस्फेयर में सन से आने वाली जितनी भी यूवी रेज, अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं, उससे हमें बचाती है। अगर ओजोन लेयर नहीं होगी तो सन से आने वाली हर तरीके की जो रेज होती हैं वो हमारे तक पहुंचेंगी, हमारी बॉडी को डैमेज करेंगी, हमारी आंखों को डैमेज करेंगी, हमें ज़िंदा नहीं रहने देंगी। तो आपकी जो ट्रोपोस्फेयर मैंने बताया था अभी, और जो सोलर रेडियस, जो ट्रोपोस्फेयर और स्ट्रेटोस्फेयर के बीच में एक लेयर होती है जिसको बोलते हैं पतली सी लेयर, ओजोन लेयर। ओजोन का फॉर्मूला होता है ऑक्सीजन के तीन मॉलिक्यूल, ओ थ्री के नाम से ओजोन को बोलते हैं। तो यहाँ पे एक ओजोन लेयर बनती है, ये क्या करती है, सन से आने वाली अल्ट्रावायलेट रेज को रोक देती है, ब्रेक लगा देती है, वापस भेज देती है। अभी क्या हो रहा है कि इसका डिप्लीशन हो रहा है, ये टूट रही है। क्यों टूट रही है? क्योंकि हम क्लोरोफ्लोरोकार्बन या फिर बोल सकते हो कि फ्रिज के अंदर जो गैस यूज़ होती है उसका ही नाम होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, इतनी यूज़ करते हैं कि वो निकल निकल के निकल निकल के एटमॉस्फेयर में जाती है। जब वो गैस एटमॉस्फेयर में जाती है तो ऑक्सीजन ओ थ्री से मिलती है, जिसको ओजोन बोलते हैं। इससे जब मिलती है सी एफ सी एस तो वो बनाती है ओ टू प्लस ओ, मतलब इसको डिप्लीट कर देती है। उसकी वजह से क्या हो रहा है, सन जो अल्ट्रावायलेट रेज है वो अंदर आ पा रही है। तो प्रोटेक्टिंग लेयर बनाना बहुत ज़रूरी है हमारी ओजोन लेयर को। तो उसके लिए हमें जो रेफ्रिजरेटर के अंदर क्लोरोफ्लोरोकार्बन यूज़ करते हैं उसको रिड्यूस करना चाहिए, उसको कम से कम करना चाहिए, कोई दूसरा ऑल्टरनेटिव हमें सोचना चाहिए। अब हम देखने वाले हैं कुछ साइकिल्स कि कैसे गैसेस की साइकिल हमारे एटमॉस्फेयर नेचर के अंदर हमें दिखाई देती है। सबसे पहली जो साइकिल होती है वो हम देखेंगे यहाँ पे ऑक्सीजन की cycle. Oxygen is nothing but this is also a gas. सबसे पहले हम ऑक्सीजन की पहली पार्ट देखेंगे एटमॉस्फेयर में। एटमॉस्फेयर में 21% ऑक्सीजन नेचुरली प्रेजेंट है। कितनी? 21%। इसको एनिमल्स क्या करते हैं, लेते हैं। कैसे लेते हैं? इनहेल करते हैं, नाक से लेते हैं, सूंघते हैं इस तरीके से, इस तरीके से इनहेल कर लिया। अब इनहेल करने के बाद में क्या होगा, वो अंदर जाके हमारे प्रोसेस करेगा, फूड को, कार्बोहाइड्रेट को एनर्जी में बदलने का काम करेगा। उसके बाद में बाहर निकलेगा ऑक्सीजन किस फॉर्म में, CO2 की फॉर्म में। कैसे? एक्सहेल की फॉर्म में। एक्सहेल करेंगे तो जो आपके प्लांट्स जो होते हैं वो प्लांट्स उनको इनहेल करेंगे, पत्तियां उनको ले लेंगी। पत्तियां आपको पता है कि CO2 को लेती हैं, CO2 को लेती हैं अपने अंदर और क्या बनाती हैं, CO2 को लेके ऑक्सीजन बनाती है। तो इस तरीके से ये कंटिन्यूस साइकिल चलती जाएगी। तो this is the easiest cycle, oxygen cycle. Atmosphere में 21% होती है, उसको एनिमल लेता है, एनिमल सी ऑक्सीजन को CO2 बना के निकालता है, CO2 को प्लांट लेता है और ऑक्सीजन बना के निकालता है। फिर ये एटमॉस्फेयर में आती है, फिर इसको इस तरीके से ये it will be continue like this. तो I hope you got the point किस तरीके से इसका प्रोसेस होगा। नेक्स्ट हम यहाँ पे देखने वाले हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और थोड़ी सी आपको परे, परेशानी आने वाली नाइट्रोजन साइकिल। नाइट्रोजन आपके एटमॉस्फेयर में 78% प्रेजेंट होती है, 78% आपके एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होती है। लेकिन हमारी बॉडी को ज़रूरत होती है बहुत ज़्यादा। हमारे बॉडी के अंदर जो डीएनए होता है ना, जीन जो होते हैं वो नाइट्रोजन से ही मिलके बने होते हैं, या बोल दो बॉडी के अंदर जो प्रोटीन होता है वो नाइट्रोजन से ही मिलके बना होता है। अब आपके दिमाग में आना चाहिए तो हम इसको कैसे कंज्यूम करते हैं। देखिए, जितना भी आपका 78% जो नाइट्रोजन है वो आपका सिर्फ एटमॉस्फेयर में होता है, उसको हम नाक के श्वास से इनहेल नहीं कर सकते। तो हम उसे कहाँ से लेते हैं? हम उसे फूड से लेते हैं, खाने से लेते हैं। ठीक है, अब खाने में कैसे पहुँचता है वो, चलो स्टार्ट करते हैं। एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट जो नाइट्रोजन है 78, वो बारिश के थ्रू या फिर बारिश होते टाइम पे जो लाइटनिंग होती है उसके थ्रू, जब लाइटनिंग और बारिश एक साथ होती है तो उस टाइम पे जो नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर में वो सॉइल में आ जाती है। सॉइल में किस फॉर्म में आती है? सॉइल में आती है नाइट्रोजन की फॉर्म में सिर्फ। और नाइट्रोजन आके यहाँ पे क्या करता है? अमोनिफिकेशन करता है। अमोनिफिकेशन इज नथिंग बट ये एक प्रोसेस होता है जिसके अंदर जो आपकी नाइट्रोजन होती है, जो आपकी जो नाइट्रोजन होती है वो हाइड्रोजन से जुड़ना शुरू कर देती है। कुछ बैक्टीरियाज ऐसे होते हैं जो इनको हाइड्रोजन से जोड़ते हैं, उन बैक्टीरियाज को बोलते हैं नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरियाज बोलते हैं, जो कि सॉइल के अंदर आराम से पड़े होते हैं। उसके बाद में जो आपका प्लांट होता है वो कभी भी अमोनिया की फॉर्म में कंज्यूम नहीं कर सकता। तो क्या होता है फिर फर्दर कुछ आपके नाइट्री नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया होते हैं वो एन एच थ्री को कन्वर्ट कर देते हैं एन ओ थ्री में, नाइट्रिक नाइट्रेट में नाइट्रेट में कन्वर्ट कर देते हैं। जब एन ओ थ्री में ये कन्वर्ट हो जाता है तो नाइट्रिफिकेशन के बाद में इसको प्लांट कंज्यूम कर लेता है। मतलब प्लांट किस फॉर्म में नाइट्रोजन को कंज्यूम करेगा?
NO3 की फॉर्म में। आया किस फॉर्म में था? NH4 की फॉर्म में। किसने इसको कन्वर्ट किया? बैक्टीरियाज ने, फंजीज, फंजाइज ने। अब इसके बाद प्लांट में जाने के बाद में प्लांट को खाता है एनिमल, जानवर खा लेगा या फिर हम लोग खा लेंगे। जानवर या तो उस प्लांट को जो खाया है या तो उसको पोटी बना के या फिर एक्सक्रीटा बना के निकाल देगा और वो पोटी अमोनिया की फॉर्म में निकलेगी और वो अमोनिया दोबारा से NO3 होते हुए, NO2 होते हुए NO3 बनेगा और वापस प्लांट के पास चला जाएगा। और प्लांट के पास जाने के बाद या तो एनिमल मर भी सकता है, मरेगा तभी भी NH4 में ही कन्वर्ट करेगा, अमोनिया में भी कन्वर्ट करेगा नाइट्रोजन को। नहीं तो जो ये NO3 बना था उसको या तो एसिमुलेट कर लेगा प्लांट, मतलब कंज्यूम कर लेगा। अगर ऐसा नहीं होता तो कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो डीनाइट्रिफिकेशन करते हैं। डीनाइट्रिफिकेशन का मतलब होता है कि जो नाइट्रिक ऑक्साइड है उसमें से नाइट्रोजन को अलग और ऑक्सीजन को अलग करने का काम करते हैं। जो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन जब अलग-अलग हो जाते हैं तो हवा में नाइट्रोजन घुल जाती है और ऑक्सीजन भी हवा में अलग से घुल जाती है। तो हवा में ऑक्सीजन और नाइट्रोजन को पहुंचाने का काम आपका NO3 करता है। तो this is the cycle of the nitrogen. I hope you got the point. Next is the carbon cycle. What happen in the carbon cycle? इसके अंदर कार्बन का पूरा का पूरा एक प्रोसेस होता है कि कार्बन स्टार्ट होके ख़त्म कहाँ पे होता है। तो देखिए कार्बन को हम देखते हैं CO2 से। CO2 is nothing but ये एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट कार्बन का मॉलिक्यूल होता है। इसको कौन लेता है? आपका प्लांट लेता है। प्लांट जब लेता है तो प्लांट क्या करता है? टूट जाता है, मतलब टूट के डिके हो जाता है। डिके होने के बाद सड़ता है, गलता है। और आपको पता है कि जब प्लांट सड़ते गलते हैं तो क्या बनते हैं? आपके डेड, डेड ऑर्गेनिज्म या फॉसिल फ्यूल्स बनते हैं। फॉसिल फ्यूल्स को फैक्ट्रीज में लेकर ले जाया जाता है और जब उनको क्या किया जाता है, यूज़ लिया जाता है फैक्ट्रीज में, गाड़ियों में, तो दोबारा से वो गाड़ियों से बाहर निकल के दोबारा से एटमॉस्फेयर में आ जाते हैं। क्लियर हो गई बात? नहीं तो दूसरा, दूसरा क्या होता है, एनिमल भी रेस्पिरेशन में CO2 निकालता है, ठीक है ना। तो यहाँ से CO2 का जन्म हुआ और यहीं ख़त्म हुआ। तो ये साइकिल इस तरीके से चलती रहती है। तो बात आगे समझ में, CO2 plant में जाएगा या एनिमल, अ, के अंदर प्रेजेंट होगा कार्बन, कार्बन की बात हो रही है, CO2 की नहीं हो रही। और वो प्लांट टूटेगा, टूटने के बाद वो फॉसिल फ्यूल मतलब पेट्रोल वेट्रोल बनेगा, उस पेट्रोल को फैक्ट्री में ले जाके मशीनें चलाई जाएंगी, मशीनों से निकलने वाला जो धुआं होता है उसमें कार्बन होगा, वो दोबारा से कहाँ आ जाएगा, आपके एटमॉस्फेयर में आ जाएगा, दोबारा से प्लांट उसको कंज्यूम कर लेंगे। तो this is the cycle of the carbon. Next is easiest cycle of the this chapter, water cycle. पानी किस तरीके से घूमता है आपके नेचर के अंदर। देखो बादल बनते हैं, हम बादलों से स्टार्ट करते हैं। बादल एक दूसरे से क्या होते हैं, टकराते हैं और ब-, बरसते हैं, जिसको हम प्रेसिपिटेशन बोलते हैं। जब वो बरसते हैं तो क्या होता है, उनका कलेक्शन होता है और एक बड़े सी जगह पे आके कलेक्ट हो जाते हैं पानी। जब पानी कलेक्ट हो गया तो धूप आती है। क्या आती है? धूप आती है। धूप आके क्या करती है, इसको इवेपोरेट करती है, मतलब हवा में भेज देती है। हवा में दोबारा से जाके इनका क्या होता है, कंडेंसेशन। कंडेंसेशन का मतलब होता है कि जब गैस होती है वो किसमें कन्वर्ट हो जाए? आपके लिक्विड पार्ट में, मतलब बादलों में कन्वर्ट हो जाती है। जब वो बादलों में कन्वर्ट हो जाता है तो दोबारा से बादल एक दूसरे से टकराते हैं और फिर से प्रेसिपिटेशन मतलब बादल बरसते हैं। तो इस तरीके से ये साइकिल चलती रहती है, चलती रहती है। तो ये आपका वाटर साइकिल है। अब हम बात करते हैं सॉइल की, क्योंकि ये नेचुरल फिनोमिना है या फिर नेचुरल प्रोडक्ट है, नेचर से मिलने वाला प्रोडक्ट है। सॉइल कैसे फॉर्म्ड होती है? सॉइल की फॉर्मेशन का पहला स्टेप होता है आपकी बड़ी बड़ी चट्टानें। बड़ी बड़ी चट्टानों पे क्या होता है? रगड़ लगती है। किन किन के माध्यम से, कौन कौन मीडियम होता है? तो एयर हो सकती है, हवा से रगड़ लगे, वाटर से रगड़ लगे, सनलाइट से रगड़ लगे। इसकी वजह से ये बारीक छोटे छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट हो जाता है। इसी छोटे छोटे पार्टिकल को हम क्या बोलते हैं? सॉइल बोल देते हैं। सॉइल दोबारा से एक जगह पे जमती है जिसको अपहीवल या सेडिमेंटेशन भी बोलते हैं, और दोबारा से ये रॉक में कन्वर्ट हो जाती है। तो ये साइकिल होती है जिसको जियोलॉजिकल साइकिल बोलते हैं, जिसमें सॉइल बनती है। सॉइल के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट मिनरल्स चाहिए होते हैं अपने अंदर प्लांट को ग्रो करने के लिए। तो iron, potassium, nitrogen, magnesium, calcium, sulphur ये होते हैं। अगर नहीं होते हैं तो हम इसे फर्टिलाइजर के रूप में डालते हैं। तो ये आपका कंप्लीट नेचुरल रिसोर्स वाला चैप्टर हो गया। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये चैप्टर अच्छा लगा तो please do subscribe, please support my work. आप अगर मेरे काम को सपोर्ट करना चाहते हैं just press on the subscribe button. Thank you everybody. आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हिट लाइक बटन, नीचे कमेंट में कुछ भी लिखे, अच्छा लगा तो अच्छा लिखे, बुरा लगा तो बुरा लिखे। Thank you.